हेलो नमस्कार my dear friends and viewers, आपका बहुत बहुत स्वागत है History Learning में। और हम लोग आज मॉडर्न इंडिया का पहला अध्याय, जो फर्स्ट चैप्टर है यूरोपीय कंपनियों का भारत में आगमन, उसके बारे में बातचीत करेंगे। और हम लोग कुछ बातचीत करें यूरोपीय कंपनियों के आगमन के बारे में, उनका क्रम देखें, कौन-कौन सी कंपनियाँ आई, ये सब कुछ डिटेल में पढ़ेंगे। लेकिन उसके पहले हम लोग ये पढ़ते हैं यूरोपीय कंपनियाँ भारत में आ क्यों रही हैं और क्या सरकमस्टेंसेस हैं उस समय, परिस्थितियाँ क्या हैं और क्या उनका आना भारत में मजबूरी हो गया था या वो कौन-कौन से कारण थे जिनकी वजह से वो भारत में आना चाह रहे हैं। और फिर अंततः आई भी उन सारी शक्तियों में फिर लास्ट में अंग्रेज सभी को हरा करके अपना एक छत्र व्यापार स्थापित करते हैं और धीरे-धीरे वो भारत में एक राजनीतिक शक्ति के रूप में उभर कर आते हैं और भारत की राजनीतिक सत्ता को प्राप्त करते हैं। और फिर उस राजनीतिक सत्ता को अपने नियंत्रण में कर लेते हैं तो फिर एक टाइम पर वो भारत के सर्वे सर्वा बन जाते हैं और फिर 1947 तक उनका राज चलता है भारत में। इन सब के बारे में विस्तार से बातचीत करें इससे पहले हम ये समझें कि वो कौन सी परिस्थितियाँ हैं और क्या-क्या रास्ते हैं जिनके माध्यम से यूरोपीय भारत में आ रहे हैं। तो देखिए, यूरोपीय चूँकि ये यूरोप है, ये एशिया, ये भारत है और ये इंडोनेशिया है। तो ये जो कि ठंडे प्रदेश हैं, यूरोपीय देश यूरोप, और ये भारत जो है उसमें मसालों के लिए फेमस है। ये पूर्वी द्वीप जो है, ये भारत का जो ये मालाबार तट है केरल का, ये मसालों के लिए फेमस है। और ये इंडोनेशिया का जो द्वीप है, इंडोनेशिया पूरा, ये भी मसालों के लिए फेमस है। और ये मसाले के लिए इतना फेमस है कि इसे मसाला द्वीप की संज्ञा दी गई है। और चूँकि ये यूरोपीय शक्तियाँ ठंडे प्रदेश के लोग हैं, ये उनको मसालों की ज़रूरत है, अपरिहार्यता है इनके लिए, उनको लेना ही लेना है। मांस को अच्छी क्वालिटी में पकाना हो या मांस को अधिक दिनों तक तो सुरक्षित रखने की बात हो, उसके लिए मसालों का प्रयोग उनके लिए अनिवार्य है। तो इसलिए इनको तो मसाला चाहिए ही। तो पहले ये देखते हैं कि भारत से व्यापार के रास्ते कौन हैं। तो देखिए, एक रास्ता ये है भारत से व्यापार का, जो व्यापारी भारत से सामान, मसाले और चाहे सोरा हो, चाहे नमक हो, चाहे जड़ी बूटियाँ हों, औषधियाँ हों, ये तमाम चीज़ें जो भारत से पहुँच रही हैं, ये किस रास्ते से पहुँच रहे हैं। एक रास्ता तो ये है, यहाँ से जो व्यापारी चलते हैं चट्टियार और चुलिया व्यापारी, यहाँ से गुजरात, गुजराती व्यापारियों की मध्यस्थता से, और फिर यहाँ से जो बढ़ते हुए आगे ये होर्मुज जलसंधि के माध्यम से अरब, अरब के सॉरी फारस की खाड़ी से, फिर यहाँ होते हुए ये टर्की की मध्यस्थता, फिर टर्की व्यापारी इसको ये इटली पहुँचा रहे हैं।
तो इटली के माध्यम से जो भी सामान है वो सारे यूरोप में फैल रहा है, चाहे इधर फ्रांस हो, डच डचों के पास हो, और फिर चाहे स्पेन हो, पुर्तगाल हो, इस सारे यूरोप में जो है मसालों का व्यापार जो हो रहा है, जो मसाले पहुंच रहे हैं वो इटली के माध्यम से पहुंच रहे हैं। तो कितने मीडिएटर हैं? ये चेट्टियार व्यापारी यहाँ से केरल से, इनके माध्यम से गुजरात पहुँचता है, और गुजरात से फिर ये और जल संधि के रास्ते चूँकि पहुँच रहा है, तो यहाँ पर अरब व्यापारियों का कब्जा है, तो यहाँ से अरब व्यापारी सामान खरीदते हैं और फिर ये स्थल मार्ग से होते हुए फिर तुर्की पहुँचता है और तुर्की व्यापारियों के माध्यम से फिर ये भूमध्य सागर से इटली पहुँचता है और इटली के माध्यम से ये पूरे यूरोप में जो है डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। तो कितनी मध्यस्थता है बीच में, फिर भी सामान सस्ता है, लोग खरीद रहे हैं। एक दूसरा रास्ता कौन सा है? एक दूसरा रास्ता ये है, ये जो लाल सागर होते हुए यहाँ से चलते हैं, ये इसके सहारे ये लाल सागर होते हुए और ये भूमध्य सागर और फिर ये इटली पहुँचता है। एक रास्ता ये है। लेकिन ये और अक्सर समय में जो लाल सागर होते हुए रास्ता है ये बाधित रहता था, क्योंकि इसमें कोहरा वगैरह ज़्यादा रहता था और इसमें एक पाथेर नामक लाल घास की वजह से ये मार्ग थोड़ा अवरुद्ध हो जाता था बीच बीच में, तो इसका प्रयोग कम होता था, ज़्यादातर इसी मार्ग का होता था प्रयोग। तो इसके माध्यम से जब यहाँ पहुँचता था तो फिर इटली पहुँचे और इटली के माध्यम से पूरे यूरोप में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, वितरित हो रहा है। एक प्रकार से इटली का पूर्वी देशों के साथ जो व्यापार था, मसालों का व्यापार था, जड़ी बूटियों का, औषधियों का, सोरा, नमक, इन सब चीज़ों के व्यापार पर एकाधिकार था और ये एक प्रकार से दादागिरी कर रहा है पूरे यूरोप में अपने एकाधिकार से। इसके बावजूद लोग मसाले खरीद रहे हैं, इससे हैं, बहुत सारी जड़ी बूटियाँ औषधियाँ खरीद रहे हैं और फिर भी वो उतनी मध्यस्थता मीडिएटर्स के बावजूद वहाँ पर वस्तुएँ सस्ती बिक रही हैं। तो इसके अलावा एक मार्ग और है, देखिए ये सिल्क रूट है। ये सिल्क रूट जो है टर्की होते हुए स्थल मार्ग से टर्की और टर्की से फिर ब्लैक सी अर्थात काला सागर होते हुए और फिर ये इटली इटली पहुंच रहा है। तो यहाँ से भी सामान इटली ही जा रहा है और इटली के माध्यम से पूरे यूरोप में वितरित हो रहा है इधर, चाहे फ्रांस हो, स्पेन हो, पुर्तगाल हो, नीदरलैंड हो और ब्रिटिश हो, डेनिश हो, जहाँ भी सब कहीं यहीं से पहुँच रहा है इटली के माध्यम से। तो इटली की राजधानी जो वेनिस है वो वाणिज्यिक राजधानी कहलाती है यूरोप की। इतना वहाँ पर मसालों का बाहर से आयात होता है और फिर वो पूरे यूरोप में वितरित किया जा रहा है और खूब लाभ कमा रहा है। तो ये एक लाभ की जो स्थिति है अन्य यूरोपीय देश देख रहे हैं और उसके एकाधिकार की जो एक बात है वो भी अन्य यूरोपीय देश देख रहे हैं। तो वो चाहते हैं कि इसके एकाधिकार को ख़त्म किया जाए, इसके एकाध इटली के एकाधिकार को किसी तरह तोड़ा जाए। तो एक तो कारण ये रहेगा और फिर यहाँ पर इस तरह परिस्थितियाँ भी बन रही हैं। देखिए ये वही समय है यूरोप में जब यूरोप में पुनर्जागरण हो चुका है और प्रबोधन आ चुका है। वहाँ पर लोगों के मन मस्तिष्क से जो यूरोपीय चर्च की प्रधानता का विचार था वो धीरे धीरे हट रहा है। अब वो वैज्ञानिक तरीके से सोचना शुरू कर रहे हैं, अब वो कुछ नया करना चाहते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि उनको पास कुछ उनको संरक्षण भी मिले। और फिर वहाँ पर इस समय देखिए जो ये स्पेन है, स्पेन का जो राजकुमार है, जो राजा है, वो हेनरी सप्तम है। उसने एक उपाधि धारण की है द प्रिंस ऑफ नेविगेटर, अर्थात नाविक की उपाधि, नाविक राजकुमार की उपाधि धारण करता है। ये समुद्री यात्राओं में खुद ही बहुत रुचि ले रहा है और समुद्री व्यापार को बढ़ावा देता है। बड़ी बड़ी जलयान जो नावें हैं, समुद्री नावें हैं, उनको बनवा रहा है। तो ये बहुत इंटरेस्टेड, बहुत प्रोत्साहन दे रहा है। फिर ये स्पेन है, स्पेन की जो उसमें वहाँ राजकुमारी थी इसाबेला, इसाबेला भी वैज्ञानिक स्वभाव की हैं और ये भी समुद्री कारोबार और समुद्री यात्राओं को प्रोत्साहित कर रही हैं। तो देखिए इस यूरोप में एक माहौल किस तरह बन रहा है, जो वो माहौल इस तरह क्रिएट हो रहा है कि कहीं ना कहीं समुद्री यात्राओं के को, समुद्री यात्री और समुद्री यात्राओं दोनों को जो है वो प्रोत्साहन कर रहा है। लेकिन बड़ी समस्याएं हैं। समस्याएं ये हैं कि अब आपको ये नहीं मालूम है, रास्ते का ज्ञान है नहीं, और आप समुद्र में निकले हैं और पता नहीं आप किस दिशा में चले जाएं। पता चला आप रास्ते में अपनी नाव को लेकर जा रहे हैं, सामने कोई चट्टान आ गई, कटक आ गई, आपके नाव को ही तोड़ दे रही है। तो बड़ी चिंताएं थी, खतरे थे, इस वजह से लोग जा नहीं पा रहे थे। लेकिन फिर आगे चल कर के दो यंत्रों का आविष्कार हो जाएगा यूरोप में। एक तो कुतुबनुमा का आविष्कार होगा, कुतुबनुमा, कुतुबनुमा ये दिशा सूचक यंत्र है। ये कहा कि यूरोप में उस पुनर्जागरण प्रबोधन का समय है और नवीन आविष्कार भी हो रहे हैं। कुतुबनुमा ये दिशा सूचक यंत्र था और जब इसका विकास हो गया तो फिर इसको जहाज पर लगा दिया जाता था और फिर दिशाओं का ज्ञान आसान हो गया। और फिर एक स्ट्रोबोली नामक एक यंत्र भी विकसित हो गया, स्ट्रोबोली नामक, ये उसी समय विकसित हो रहे हैं सब प्रबोधन काल में। स्ट्रोबोली, इससे अक्षांश और देशांतर का ज्ञान हो जा रहा था, अक्षांश और देशांतर, देशांतर का ज्ञान हो जा रहा। तो इसने जो समुद्री यात्राओं में भटक जाने का एक डर था, इन यंत्रों ने एक प्रकार से कम कर दिया या समाप्त कर दिया। अब व्यक्ति रोज रिस्क लेने को तैयार हो रहा था धीरे धीरे। तो ये परिस्थितियाँ बन रही हैं वहाँ पर। दूसरी चीज़ आप ये देखिए कि आगे चल कर के हम देखते हैं चौदह सौ तिरपन में उस्मानी तुर्कों ने जब ये टर्की इसको जीत लिया, टर्की को जब उस्मानी तुर्कों ने जीत लिया अरब ने, तो फिर यहाँ पर उनका कब्जा हो गया। और चूँकि तुर्क बड़े ही परंपरागत रूढ़िवादी सोच के थे, वो व्यापार वाणिज्य में बिल्कुल जो है प्रोत्साहन उसको बिल्कुल बढ़ावा नहीं देना चाहते थे या व्यापार वाणिज्य के समर्थक नहीं थे वो। तो उन्होंने क्या किया, अब जो ये मार्ग है, हमने बताया कि ये होर्मुज जल संधि, ये फारस की खाड़ी से होता हुआ जो टर्की पहुंचता था ये मार्ग, और एक ये सिल्क रूट वाला मार्ग, इन दोनों रास्तों को वो बाधित कर रहे हैं। अब अब मजबूरी हो रही है। ये ये पहले भी बहुत कम चलता था क्योंकि उसमें घना कोहरा रहता था और इस वजह से अब उनके पास सिर्फ ये रास्ता है भी ठीक चलता नहीं है और ये दोनों मार्गों पर खतरा है, व्यापारी डर रहे हैं, उनकी जान को खतरा है, कहीं कोई ये मार ना दे, उनका सामान ना लूट लें। तो ये दो मार्ग बंद होने से अब इनके पास समस्याएं आ रही हैं कि नवीन मार्गों की खोज की ही जाए। तो ये तो ये तो इटली के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त करना एक कारण है, क्योंकि इटली अपने व्यापारिक एकाधिकारों के माध्यम से पूरे यूरोप में दादागिरी कर रहा है, वस्तुओं को जो वितरित कर रहा है, और क्योंकि यूरोप में जो वस्तुएं जा रही हैं वो सिर्फ इटली के माध्यम से ही पहुंच पा रही हैं। तो एक तो चाहे स्पेन है, चाहे पुर्तगाल हो, चाहे डच हो, और या फिर जो है फ्रांस हो, तो वो सब इसके मोनोपोली अर्थात एकाधिकार को लेकर के परेशान हैं और वो खुद भी इसके एकाधिकार को समाप्त करना चाह रहे हैं और उसके साथ ही साथ वो व्यक्तिगत रूप से इस व्यापार वाणिज्य के माध्यम से लाभ कमाना चाह रहे हैं। तो एक तो ये भी कारण रहेगा व्यक्तिगत रूप से व्यापार वाणिज्य के माध्यम से लाभ कमाना, दूसरा इटली के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त करना, और तीसरा हमने देखा है कि जिस तरह से उस्मानी तुर्कों ने टर्की को जीत लिया था और टर्की को जीतने के बाद में चूँकि वो रूढ़िवादी प्रकृति के व्यक्ति थे, वो व्यापार वाणिज्य के समर्थक नहीं थे, इसलिए वो व्यापारिक मार्गों को जो दो मार्ग थे, एक होर्मुज जलसंधि फारस की खाड़ी से होता हुआ और दूसरा ये जो सिल्क रूट था, इस पर उन्होंने कब्जा कर लिया था और बाधित कर रहे थे मार्ग को। तो अभी तीसरा मार्ग हमने पहले बताया बहुत कम चलता था, तो ये इनकी मजबूरी एक प्रकार से हो रही कि नवीन मार्ग की खोज करें। और हमने बताया कि ये नवीन यंत्र आविष्कार उसमें विकसित हो चुके थे। कुतुबनुमा एक दिशा दिशा सूचक यंत्र है, इसका विकास हो चुका था। एस्ट्रोबोली नामक अक्षांश और देशांतर, इसका विकास हो चुका था। इसने जो है जो समुद्री भय था एक भटक जाने का, समुद्र में रास्ते का ज्ञान न होना, अक्षांश और देशांतर का ज्ञान न होना, इससे जो एक डर था वो इन यंत्रों ने धीरे धीरे समाप्त कर दिया। और फिर हमने कहा है कि ऐसा भौगोलिक वहाँ वैज्ञानिक वातावरण बन रहा है, वहाँ जो खुद ही वहाँ के चाहे स्पेन के राजा हों और चाहे ये सॉरी स्पेन की रानी हो और चाहे पुर्तगाल का ये राजा हो, ये खुद ही वैज्ञानिक स्वभाव के हैं और ये खुद जो है भौगोलिक यात्राओं को बढ़ावा देने की कोशिश कर रहे हैं। तो वो इस तरह परिस्थितियाँ बनी हुई हैं। तो इन सब कारणों से एक प्रकार से इनके लिए मजबूरी हो गई है कि जो है एक नवीन मार्ग की खोज की जाए। और तीसरी चीज़, अब उस समय चूँकि एक ईसाई धर्म जो था वो दो भागों में बटा हुआ था, प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक। तो ईसाई धर्म का जो विस्तार है वो दूसरे देशों में किया जाए, अर्थात ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार भी कहीं ना कहीं एक कारण है। तो वो इस धर्म से, इस भावना से भी परिचालित हैं। ईसाई धर्म को यूरोप के राज्यों से निकाल करके अब दूसरे देशों में भी फैलाया जाए, तो एक कारण ये भी रहेगा। और तीसरा, एक सॉरी, एक और कारण बताया जाता है, वो ये है कि भारत और यूरोप का जो संबंध है वो प्राचीन काल से ही था। हम देखते हैं कि चाहे रोमन सभ्यता रही हो तो रोमन सभ्यता में भारत के हड़प्पा सभ्यता के देखिए संबंधों का हमको उल्लेख मिलता है। और फिर चाहे रोमन शासक अगस्टस हो, टिबेरियस हो, इन सब के काल में भी भारत का संबंध रहा है, व्यापार वाणिज्य होता रहा है। और कहते हैं भारत की जो समृद्धि है इसकी चर्चा वहाँ बहुत पहले से है। भारत सोने की चिड़िया है, भारत सोने की खान है। तो अर्थात भारत की एक आर्थिक रूप से भारत का विकसित होना भी यूरोपियों के लिए आकर्षण का केंद्र रहेगा, आकर्षण का कारण रहेगा। इसलिए भी वो भारत की तरफ व्यापार करने के लिए एक प्रकार से जो है प्रोत्साहित हो रहे हैं। तो ये तीन चार बातें हैं। मसालों को उनको अपरिहार्यता है, ज़रूरत है ही, और उस तरह परिस्थितियाँ वहाँ पर बन रही हैं। और उस तरह वहाँ पर फिर राजसी उनको राजकीय संरक्षण भी मिल रहा है यात्री यात्राओं दोनों को। और, और फिर हमने देखा कि ये जो मार्ग है ये बाधित कर दिया गया है, इसलिए उनका एक तीसरा मार्ग जो है खोजना ज़रूरी है किसी न किसी रास्ते से। और फिर <clears throat> वो ईसाई धर्म के प्रचार से भी प्रभावित की भावना से भी प्रभावित हैं। तो तमाम कारण रहेंगे जिनके द्वारा परिचालित होकर के यूरोपीय भारत की तरफ अर्थात पूर्वी प्रदेशों के साथ व्यापार करने के लिए प्रोत्साहित होते हैं और फिर आते हैं। तो इसी क्रम में हम देखते हैं फिर एक व्यक्ति है जो पुर्तगाल से चलता है यहाँ से, और ये इस रास्ते से चलता चलता यहाँ पहुँचता है। ये जो दक्षिण अमेरिका है अर्थात अफ्रीका के, सॉरी हाँ जी अफ्रीका जो महाद्वीप है इसके दक्षिणी तट पे पहुँचता है, यहाँ मोजाम्बिक तट पे पहुँचता है। ये व्यक्ति है बार्थोलोम्यू डियाज। चौदह सौ छियासी में बार्थोलोम्यू डियाज बार्थोलोम्यू डियाज नामक एक पुर्तगाली यात्री पुर्तगाल से चलता है और इस रास्ते से चलता चलता यहाँ तक पहुँचता है, मोजाम्बिक द्वीप तक, अर्थात जो अफ्रीका महाद्वीप है इसके दक्षिणी तट पे पहुँचता है और वो यहीं तक पहुँच पाता है। और इसको एक नाम देता है Cape of Good Hope, Cape of Good Hope अर्थात आशा का द्वीप, आशा का द्वीप, या इसी को उत्तमाशा द्वीप भी लिखा मिलता है कहीं कहीं, बोलते हैं उत्तमाशा द्वीप। तो यहाँ तक पहुँच पाता है ये यात्री, यहीं तक पहुँच पाता है। अब ये रास्ता यूरोप को यहाँ तक अफ्रीका के जो है दक्षिणी तट तक तथा मोजाम्बिक तक का रास्ता तो पता हो गया है। फिर आगे चौदह सौ बानवे में एक व्यक्ति है जो स्पेन से चल रहा है भारत की खोज में, और वो कहाँ पहुँच जाता है? स्पेन से चलता चलता ये पहुँच जाता है उत्तरी अमेरिका। उत्तरी अमेरिका के किस क्षेत्र में? ये यूएसए वाले भाग में यहाँ पहुँच जाता है। चला था भारत की खोज में, इसका नाम है कोलंबस। ये कोलंबस चौदह सौ बानवे में चलता है स्पेन से और भारत की खोज में निकलता है, किंतु भारत खोज न कर पाता है और पहुंच जाता है उत्तरी अमेरिका के यूएसए वाले भाग में। और चूंकि कहते हैं उसके दिमाग में पहले से इंडियन चल रहा था, इसलिए उसने यहाँ पर जो गोरे लोगों को देखा उन्हें रेड इंडियन कह दिया है। तो ये इस प्रकार से कोलंबस ने चौदह सौ बानवे में अमेरिका की खोज कर डाली। अब इनको ये दो रास्ते पता हो गए, पहले इनको यही रास्ता पता था सिर्फ, अब इनको एक रास्ता ये पता हो गया, यहाँ तक आ गए हैं और जब ये अमेरिका की खोज तक, अमेरिका तक पहुँच गए हैं। और फिर इसी क्रम में और साहस रिस्क लेते हुए एक व्यक्ति चल रहा है चौदह सौ अट्ठानबे में इस रास्ते, इसी रास्ते, चूँकि ये रास्ता इनको पहले से पता हो गया है, और चौदह सौ अट्ठानबे में चल रहा है, यहाँ तक तो इनको रास्ता पहले से पता है। उसका नाम है Vasco da Gama, Vasco da Gama. तो यहाँ से यहाँ इनको एक व्यापारी मिलता है, गुजराती व्यापारी अब्दुल मजीद, जो पायलट है एक प्रकार से। अब्दुल मजीद नामक जो व्यापारी यहाँ मिलता है इनको, और उस व्यापारी की सहायता से ये जिस रास्ते से यहाँ से चलते हुए, ये इस रास्ते से यहाँ से चलते चलते गुजरात और फिर यहाँ से होते हुए ये केरल के मालाबार तट पर यहाँ पहुँचते हैं। ये अब्दुल मजीद नामक गुजराती व्यापारी की सहायता से आ रहे हैं, इनको रास्ता बता रहा। तो चौदह सौ अट्ठानबे में ये जो वास्को डी गामा है इस रास्ते से चलता चलता यहाँ पहुँचता है मालाबार तट पर केरल के। और यहाँ कप-, कप्पक डाबू बंदरगाह है, कप्पक डाबू बंदरगाह पर उतरता है। कहीं कहीं बीस मई लिखा, कहीं सत्रह मई लिखा, उस पर परेशान नहीं होना। तो चौदह सौ अट्ठानवे में ये यहाँ पहुँचता है और उसके बाद में फिर हम देखते हैं कि वो फिर आता है, करीब तीन बार आता है। इसके बाद में फिर एक आने का इनका सिलसिला चालू हो जाता है और फिर जो यूरोप, फिर भारत का रास्ता एक प्रकार से यूरोपियों को एक तीसरा रास्ता पता हो जाता है और यहाँ से फिर जो है यूरोपियों का आगमन आसान हो जाता है। और फिर इसके बाद पुर्तगाली आएंगे, फिर डच आएंगे, फिर अंग्रेज आएंगे, इसके बाद तमाम शक्तियाँ आएंगी और फिर एक एक करके यहाँ पर उनकी सारी बस्तियाँ स्थापित होंगी। तो ये जो वास्को डी गामा है तो सत-, सत्रह मई चौदह सौ अट्ठानबे को केरल के मालाबार तट पर अर्थात कप्पकडाबू बंदरगाह पे उतरता है आकर के। तो इस तरह हमने देखा ये किस तरह क्या परिस्थितियाँ थी यूरोप में और जो उन्हें प्रोत्साहित कर रही थी और फिर कौन कौन से व्यक्ति आए शुरुआत में। हाँ, तो इसके बाद में फिर हम अब पढ़ेंगे इसके बाद पुर्तगालियों का आगमन और उसमें कौन कौन से आएंगे। पुर्तगालियों में देखिए वास्को डी गामा आएगा, फिर पेड्रो अल्वारेस काब्राल आएगा और फिर इसके बाद में फिर वास्को डी गामा आएंगे, फिर फ्रांसिस्को डी अल्मीडा आएगा। इस तरह से कई सारे यूरोपीय गवर्नर रहेंगे जो यहाँ पर अपनी बस्तियाँ स्थापित करेंगे और एक लंबे समय तक बड़ी शक्ति के रूप में स्थापित रहेंगे। तो हम एक एक करके अब इसके बाद पढ़ेंगे पुर्तगाली और तो फिर डच, फिर अंग्रेज और तो फिर अन्य शक्तियों के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। Thank you.